Hey guys, welcome to the 15th lecture of the chapter Body Fluids and Circulation. I am Harishu Kumar और इस लेक्चर में हम Human Heart के बारे में थोड़ी और बातें करेंगे। देखो, पिछले लेक्चर में हमने ह्यूमन Circulatory सिस्टम शुरू कर दिया था, हमने Human Heart के बारे में भी थोड़ा बहुत जाना था। इस लेक्चर में हम Human Heart के बारे में और भी बहुत कुछ जानेंगे। तो चलो ये लेक्चर शुरू करते हैं। प्रीवियस लेक्चर में अगर आपको याद हो तो हमने क्या पढ़ा था, याद करो। हमने हार्ट का ओरिजिन देखा था जो कि मेसोडर्मल है। हमने हार्ट का लोकेशन देखा था, थोरेसिक कैविटी में होता है, ठीक है, सेंटर में होगा, और जो उसका एपेक्स होगा हार्ट का वो टिल्टेड होगा थोड़ा लेफ्ट की तरफ, ठीक है। और जो हार्ट का जो साइज था उसकी बात हमने की थी, ऑलराइट। फिर हमने हार्ट के कवरिंग की बात की, फिर हार्ट के लेयर्स की बात की। अब हार्ट के चेम्बर्स के बारे में हम जानने वाले हैं। तो मैं बात करूँ मैमेलियन हार्ट की। अब हम यहाँ से ह्यूमन Circulatory सिस्टम शुरू कर दिए, Human Heart के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो अब हम सिर्फ Human Heart के बारे में ही पढ़ेंगे, ओके। हम एम्फीबियन रेप्टाइल हार्ट के बारे में नहीं पढ़ेंगे। Human Heart, Human Heart की मैं बात करूं तो Human Heart has 4 chambers. कितने? 4। कौन कौन से? ऊपर के तरफ तो 2 एट्रियम होंगे, ठीक है, एक राइट एट्रियम इधर और ये लेफ्ट एट्रियम, और नीचे आपको 2 वेंट्रिकल नजर आएंगे, एक राइट वेंट्रिकल और एक लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। जो ऊपर के ये जो 2 चेम्बर्स होते हैं ये छोटे होते हैं इन कंपैरिजन टू नीचे के ये 2 चेम्बर, ठीक है। तो एट्रियम जो चेम्बर होगा वो स्मॉल होगा और वेंट्रिकल के जो चेम्बर्स होते हैं वो लार्ज होते हैं, ठीक है। तो स्मॉल अपर चेम्बर्स को हम एट्रिया कहते हैं। ऊपर की तरफ जो छोटे-छोटे 2 चेम्बर है उन्हें हम क्या कहेंगे? एट्रिया। और नीचे के तरफ लार्ज लोअर चेम्बर्स होंगे जिन्हें हम कहेंगे वेंट्रिकल्स, ठीक है। तो हार्ट हैज 4 चेम्बर्स। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slide. Students, बात करते हैं सेप्टा ऑफ हार्ट के बारे में, ठीक है। ये आपका 4 चेम्बर्ड हार्ट है। ऊपर में यहाँ राइट एट्रियम है एंड लेफ्ट एट्रियम है, नीचे यहाँ राइट वेंट्रिकल और यहाँ लेफ्ट वेंट्रिकल। ऊपर right atrium and left atrium को बीच में सेपरेट करती है एक पार्टीशन, एक वॉल, ठीक है। ऑलराइट, दोनों एट्रियम को, right atrium and left atrium को जो सेपरेट कर रही है वॉल, वो वॉल कैसी होती है? थिन होती है, पतली सी वॉल होती है, मस्कुलर वॉल होती है, और उसे हम कहते हैं इंटर एट्रियल सेप्टम। ये जो इंटर एट्रियल सेप्टम है ये किसको सेपरेट कर रही है? राइट एंड लेफ्ट एट्रिया को। एट्रिया याद रखिएगा, it is a plural term. And atrium जो होता है, एट्रियम यहाँ लिख देता हूँ, एट्रियम जो होता है ये आप लिख लीजिए अगर आपको लिखने का मन है तो। एट्रियल जो होता है ये सिंगुलर होता है, ठीक है। बहुत सारे एट्रियम को हम एक साथ एट्रिया कहते हैं, ठीक है। राइट एंड लेफ्ट एट्रियम को आप क्या कहोगे? एट्रिया। एक साथ बोलोगे तो एट्रिया, प्लूरल टर्म है।
ओके, और एट्रियम सिंगुलर टर्म है, तो इतना इंग्लिश ग्रामर तो आपको आता ही होगा। ऑलराइट, तो देखो ऊपर जो दोनों एट्रियम को सेपरेट कर रही है जो थिन मस्कुलर वॉल, वो हो गया इंटर एट्रियल सेप्टम। उसी तरीके से नीचे ये जो दोनों वेंट्रिकल है, राइट एंड लेफ्ट वेंट्रिकल, इसको भी एक मस्कुलर वॉल सेपरेट कर रही है। और देखो क्या ये वॉल थिन है या थिक है? ऑब्वियसली देखो कितना मोटा वॉल है, ठीक है। तो जो वेंट्रिकल को, दोनों वेंट्रिकल को सेपरेट करती है वॉल कैसी है? थिक है। और जो दोनों एट्रिया को कर रही थी तो पतली सी है, ठीक है। और राइट वेंट्रिकल लेफ्ट वेंट्रिकल को सेपरेट करने वाली वॉल थिक है, इसे हम कहते हैं interventricular septum, separates left and right ventricles. तो देखो इस तरीके से समझो, दोनों एट्रिया को सेपरेट करने वाली वॉल इंटर एट्रियल सेप्टम, दोनों वेंट्रिकल को सेपरेट करने वाली वॉल इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, ठीक। अब ऊपर जो एट्रियम है और नीचे जो वेंट्रिकल है, इनको सेपरेट करती है एक थिक फाइब्रस टिश्यू, ठीक है। क्या कर रही है देखो, लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल को सेपरेट कर रही है, ठीक है। Atrium and ventricles separated by thick fibrous tissue, जिसे हम कहते हैं एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम। उसी तरीके से right atrium and right ventricle को सेपरेट कर रही है एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टा। सेप्टा क्या हो गया, मतलब सेप्टा प्लूरल हो गया, सेप्टम सिंगुलर हो गया, सेप्टा टर्म क्या हो गया, प्लूरल हो गया, ठीक है। तो एक इधर आपको एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम दिख रहा है जो right atrium and right ventricle को सेपरेट कर रहा है, और इधर भी आपको एक एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम दिख रहा है जो left atrium and left ventricle को सेपरेट कर रहा है। तो आई एम रिपीटिंग अगेन, दोनों एट्रिया को सेपरेट करने वाली वॉल इंटर एट्रियल सेप्टम, दोनों वेंट्रिकल को सेपरेट करने वाली वॉल इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, और atria and ventricle, atria and ventricle को सेपरेट करने वाली वॉल एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम। याद रहेगा? चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slide. Students, हम बात करने वाले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की, वाल्व्स ऑफ हार्ट, ठीक है। ये देखो, एक बार मैं पीछे जाता हूँ, ये जो हार्ट है ना, इसको मैंने यहाँ से काट दिया, ठीक है। ऊपर के जो एट्रिया है उसको हटा दिया। आपके पास ये हार्ट है, हार्ट को ऊपर से काट दो, ऊपर से हार्ट को काट दो, ठीक है। हार्ट को ऊपर से काट दोगे और एट्रियम, दोनों जो एट्रियम है राइट एंड लेफ्ट एट्रियम को हटा दोगे और ऊपर से आपको देखोगे तो आपको वाल्व्स नजर आएगी, ठीक है, वाल्व्स नजर आएगी। देखो किस तरीके से, इस फिगर को देखो, इस फिगर को हमने क्या किया, यहाँ पे एक एट्रिया हुआ करता था और यहाँ पे एक एट्रिया हुआ करता था। नीचे की तरफ क्या वेंट्रिकल है। हमने ऊपर जो एट्रिया है उसको हटा दिया, ऊपर जो दोनों एट्रियम थे उसको काट के हटा दिया और हार्ट को ऐसे ऊपर से देख रहे हैं, ठीक है, हार्ट को ऊपर से देख रहे हैं तो आपको ऐसे वाल्व्स नजर आएगी। ओके, सबसे पहला जो वाल्व्स है, opening between right atrium and right ventricle is guarded by tricuspid valve. यहाँ पे आपको ट्राइकस्पिड वाल्व नजर आ रही होगी, ठीक है, ट्राइकस्पिड, तीन कस्प है, एक ये, एक ये दूसरा और ये तीसरा, ठीक है। ये ओपनिंग है between the right atrium and right ventricle. ऊपर यहाँ पे राइट एट्रियम होगा और नीचे राइट वेंट्रिकल होगा, ठीक है, राइट वेंट्रिकल होगा। तो राइट एट्रियम से ब्लड राइट वेंट्रिकल में जाएगा, कैसे? थ्रू दिस वाल्व, जिसे हम कहते हैं ट्राइकस्पिड वाल्व। ये इस तरीके से बंद होती है, ठीक है। देख, तीन वाल्व है, मेरी तीन उंगलियां है ना, समझ लो तीन वाल्व है, इस तरीके से बंद होती है और फिर ये ऐसे खुलती है, ठीक है। ये ट्राइकस्पिड वाल्व ऐसे खुलती है। जब ये ट्राइकस्पिड वाल्व खुलेगी तो राइट एट्रिया से ब्लड राइट वेंट्रिकल में जाएगा, ठीक। तो याद रखिएगा, the opening between right atrium and right ventricle is guarded by tricuspid valve. सुनते रहिएगा, ठीक है, लेक्चर के एंड तक आपको चीजें समझ में आ जाएगी, बस आपका काम है पेशेंटली सुनना। देखो, the opening between left atrium, उसी तरीके से left atrium and left ventricle के बीच में जो ओपनिंग होती है उसको वो गार्डेड होती है बाय बाइकस्पिड वाल्व, ठीक है। ये कैसा है, एक और दो कस्प, यानी कि बाइकस्पिड वाल्व, ठीक है। इसे हम मिट्रल वाल्व भी कहते हैं। बाइकस्पिड वाल्व का एक और नाम है मिट्रल वाल्व। बाइकस्पिड वाल्व कैसी होगी? इसे दो दो कस्प होगी। ट्राइकस्पिड में तीन थी, बाइकस्पिड में दो है। फिर ऐसे खुलेगी, ब्लड जो है वो लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा। ओके, देखो इस तरीके से, इसको देखो, यहाँ पे आपका है क्या बताओ, राइट एट्रियम, और यहाँ पे आपका है राइट वेंट्रिकल। उसी तरीके से ये आपका क्या है, लेफ्ट एट्रियम, और ये आपका क्या है, लेफ्ट वेंट्रिकल। तो right atrium and right ventricle के बीच में जो वाल्व प्रेजेंट है, ट्राइकस्पिड वाल्व। ओके, आपको पता है, मैं आपको जब डबल Circulation पढ़ाया था, जब हम वो वाला लेक्चर देख रहे थे हार्ट्स ऑफ वर्टिब्रेट्स, तो वहाँ पे मैमेलियन हार्ट जब मैं आपको पढ़ा रहा था तो वहाँ मैंने डबल Circulation की बात की थी, याद करो, डबल Circulation की बात की थी। मैंने कहा था जो बॉडी, जो ऑर्गन है, जो टिश्यू है हमारे बॉडी टिश्यू या ऑर्गन, ठीक है, ऑर्गन से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है, हमारे ऑर्गन में टिश्यूज में जितने भी कार्बन डाइऑक्साइड थे वो सब ब्लड में चले गए और ब्लड डीऑक्सीजनेटेड हो गया। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाएगा राइट एट्रियम में, ठीक है। ब्लू का मतलब हो गया क्या? ब्लू का मतलब ये जो ये एरिया ब्लू में है ना और ये एरिया रेड में है, तो जो एरिया ब्लू में है वहाँ से क्या डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्लो करती है। तो देखो राइट एट्रियम में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है, फिर राइट एट्रियम से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट वेंट्रिकल में जाता है। तो वो कैसे जाएगा? थ्रू दिस ट्राइकस्पिड वाल्व, ठीक। और लेफ्ट एट्रिया में आपको पता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है लंग्स से, लंग्स से, लंग्स से क्या, लंग्स से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आएगा और वो एंटर करेगा किसमें? लेफ्ट एट्रिया में। और लेफ्ट एट्रिया से वही ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाएगा कहाँ? लेफ्ट वेंट्रिकल में थ्रू दिस मिट्रल या बाइकस्पिड वाल्व। ठीक, समझ में आई ना बात? लंग्स से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है लेफ्ट एट्रियम में और लेफ्ट एट्रिया से लेफ्ट वेंट्रिकल में ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है थ्रू दिस मिट्रल वाल्व। ऑलराइट, चलिए अब आगे देखिए, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड तो किसमें आया था? राइट एट्रिया में, ठीक है, राइट एट्रियम में। और फिर यहाँ से ट्राइकस्पिड वाल्व से होते हुए डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ गया राइट वेंट्रिकल में, ठीक, ठीक, राइट वेंट्रिकल में आ गया ब्लड। अब देखो, अब ये जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ पे आया हुआ है? राइट वेंट्रिकल में। अब ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ जाएगा? लंग्स के तरफ जाएगा। लंग्स में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड से जो कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक है, वो हम उसको एक्सहेल कर देंगे। ओके, ये जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाएगा लंग्स में, ठीक है, लंग्स के तरफ जाएगा ना, लंग्स के तरफ जाएगा, लंग्स की तरफ जाएगा और जो ऑक्सी कार्बन डाइऑक्साइड है इस ब्लड में, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में, वो कार्बन डाइऑक्साइड लंग्स में चला जाएगा और लंग्स से फिर हम उस कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल कर देंगे। तो ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड किसमें एंटर करेगा? पल्मोनरी आर्टरी में। पल्मोनरी आर्टरी क्या करता है? पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी आर्टरी क्या करता है? ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेकर जाता है लंग्स के तरफ, ठीक। और लंग्स में क्या होगा? एक्सचेंज ऑफ गैसेस होगा। CO2 जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड से जो CO2 है उसको हम लंग्स में छोड़ देंगे और लंग्स से उसको हम एक्सहेल कर देंगे बाहर। ओके, तो पल्मोनरी आर्टरी में ये ये क्या है? ये जो ब्लू कलर का आपको दिख रहा है ये पल्मोनरी आर्टरी है। तो राइट वेंट्रिकल से ब्लड कहाँ जाएगा? पल्मोनरी आर्टरी में, क्योंकि राइट वेंट्रिकल में ना डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। तो राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी, इसको मैं पी ए लिख रहा हूँ, पल्मोनरी आर्टरी में ब्लड जाएगा थ्रू दिस पल्मोनरी वाल्व, ठीक है, पल्मोनरी वाल्व। ऑलराइट, तो ब्लड चला गया कहाँ? पल्मोनरी आर्टरी से लंग्स में। लंग्स पे जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था वो ऑक्सीजनेटेड हो गया, ठीक है, CO2 को तो हमने बाहर छोड़ दिया और फिर हमने ऑक्सीजन इनहेल किया तो ब्लड में ऑक्सीजन आ गया, तो ब्लड कैसा हो गया, ऑक्सीजनेटेड। अब लंग्स से बताओ, लंग्स से ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ आएगा? मैंने क्या कहा था, लंग्स से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है लेफ्ट एट्रिया में, इस लेफ्ट एट्रिया में, ठीक है, लेफ्ट एट्रियम में, लेफ्ट एट्रियम में, और लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल के तरफ ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है थ्रू दिस मिट्रल वाल्व। तो हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल में क्या है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। अब इस ऑक्सीजनेटेड ब्लड को हमें क्या करना है, बॉडी टिश्यू तक भेजना है, बॉडी ऑर्गन तक भेजना है। तो यहाँ पे हमें ये इस, इस हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल में जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है इसको हम भेजेंगे एओर्टा में। यहाँ पीछे में ना एओर्टा है, let me zoom it for you guys. देखो ये जो पल्मोनरी आर्टरी है ना, इसके जस्ट पीछे ये आपको दिख रहा है, पीछे की तरफ ये एओर्टा है, एओर्टा, ठीक है, एओर्टा, ऑलराइट। तो जो हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल में ऑक्सीजनेटेड ब्लड आया था मिट्रल वाल्व के थ्रू, लेफ्ट एट्रिया से, लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में ऑक्सीजनेटेड ब्लड आया मिट्रल वाल्व के थ्रू। मिट, अब इस लेफ्ट वेंट्रिकल से ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाएगा इस एओर्टा में थ्रू दिस एओर्टिक वाल्व, ठीक है, एओर्टा में जाएगा और एओर्टा फिर उस ऑक्सीजनेटेड ब्लड को पूरे बॉडी में भेज देगा। तो समझ पा रहे हो ना चीज़ों को आप, मतलब कॉम्प्लेक्स, थोड़ा कॉम्प्लेक्स तो है। और अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो एक बार लेक्चर को ना पीछे करके, मतलब वीडियो को थोड़ा पीछे करके वापस से सुन लो, एक दो बार सुनोगे अच्छे समझ में आ गया, आ जाएगा। और ये चीज़ अगर यहाँ अच्छे समझ में आ गया ना तो आगे फिर दिक्कत नहीं होगी, ठीक। तो देखो ये जो पल्मोनरी वाल्व है और एओर्टिक वाल्व है, इसे ही एक साथ हम कहते हैं सेमी ल्यूनर वाल्व्स, ठीक है। Opening of right and left ventricle into pulmonary artery and aorta, right vent respectively, ठीक है, यहाँ रेस्पेक्टिवली लिखा है, यानी कि राइट वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल कहाँ ओपन हो रहा है, इनटू द पल्मोनरी आर्टरी, इस पल्मोनरी आर्टरी में, ठीक है। राइट वेंट्रिकल से ब्लड पल्मोनरी आर्टरी में जा रहा है ना, अभी मैंने आपको कहा था राइट वेंट्रिकल से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पल्मोनरी आर्टरी में जाता है, और यहाँ पे पल्मोनरी आर्टरी जो होती है इट इज प्रोवाइडेड बाय क्या, पल्मोनरी वाल्व, ओके। और फिर देखो जो लेफ्ट वेंट्रिकल है, लेफ्ट वेंट्रिकल, इस लेफ्ट वेंट्रिकल से ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है इस एओर्टा में, कहाँ पे, एओर्टा में। लेफ्ट वेंट्रिकल से ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है इनटू द एओर्टा, ठीक है। और ये aorta it is provided by aortic valve. Pulmonary valve and aortic valve एक साथ हम इन्हें क्या कहते हैं, सेमी ल्यूनर वाल्व्स, ठीक है। यहाँ पे देखो सेमी ल्यूनर वाल्व्स में यहाँ पे एस लगाया है, यानी कि प्लूरल। तो सेमी ल्यूनर वाल्व्स में कौन कौन आएगा, pulmonary valve and aortic valve. तो ये क्या है, वाल्व्स ऑफ हार्ट है।
ओके, समझ में आई? मैं एक बार और आपका थोड़ा टाइम लेके फिर से एक बार समझा दूं ताकि आपको समझ में आ जाए, क्योंकि मेरे अंदर ना एक वो रहता है कि यार तुम्हें समझ में आया कि नहीं आया। तो मैं एक बार, जिनको समझ में आ गया ना, जिनको ये चीज़ समझ में आ गया, ये यहीं वीडियो को छोड़ दो और चले जाओ, आगे आपके लिए कुछ नहीं है। लेकिन जिनको नहीं समझ में आया ना, उनके लिए मैं एक बार और इस चीज़ को ना रिपीट करना चाहता हूँ, तो सुनिएगा ध्यान से। हमारे बॉडी में टिश्यूज़ में मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है और सी ओ टू बनता है, ठीक है। ये सी ओ टू, ये सी ओ टू चला जाता है ब्लड के अंदर, ठीक है, और ब्लड से जो ऑक्सीजन है ये चला जाता है बॉडी टिश्यूज़ के अंदर। तो सी ओ टू और कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड में आ गया तो ब्लड कैसा हो गया, डीऑक्सीजनेटेड। अब इस डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में से हमें कार्बन डाइऑक्साइड को हटाना है, निकालना है बाहर, ठीक है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड अगर हमारे ब्लड में बहुत समय के लिए रहेगा तो वो हमारे लिए हार्मफुल है। तो ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ चला जाता है, यही चला जाता है राइट एट्रियम में। फिर ट्राइकैस्पिड वाल्व के थ्रू डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ चला जाता है, राइट वेंट्रिकल में। अब इस डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हम क्या करते हैं, राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी में भेज देते हैं थ्रू दिस पल्मोनरी वाल्व, और पल्मोनरी आर्टरी से होते हुए डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंचता है लंग्स तक, ठीक है, लंग्स तक पहुंचता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। लंग्स में होता है एक्सचेंज ऑफ गैसेस, ठीक है। जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड से जो सी ओ टू था, ठीक है, उसको तो हम एक्सहेल कर देते हैं, ठीक। ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में से जो सी ओ टू था वो निकल के लंग्स में चला गया और लंग्स से फिर हमने सी ओ टू को एक्सहेल कर दिया। और उसी समय जब हम एक्सहेल करते हैं तो हम फिर सांस भी लेते हैं, तो इनहेल करते हैं तो हम ऑक्सीजन लेते हैं। तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड से सी ओ टू तो हमने बाहर निकाल दिया, ठीक है, और ठीक है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड से हमने सी ओ टू बाहर निकाल दिया। तो ये जो हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था ये ऑक्सीजनेटेड हो गया, क्योंकि जब हमने एक्सहेल किया सी ओ टू निकाला तो हमने इनहेल भी तो किया ऑक्सीजन, तो हमारा ब्लड डीऑक्सीजनेटेड से ऑक्सीजनेटेड हो गया। अब ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है, ठीक है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है ये लंग्स से, लंग्स से through pulmonary vein, through pulmonary vein आएगा कहाँ, आएगा कहाँ, यहाँ, यहाँ पे बना दो, ठीक है। लंग्स से, लंग्स में क्या है, डीऑक्स, लंग्स में पल्मोनरी वेन से डीऑक्सीज, सॉरी ऑक्सीजनेटेड, अब तो ब्लड ऑक्सीजनेटेड हो गया ना, तो जो हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो पल्मोनरी वेन से आएगा लेफ्ट एट्रियम में, लेफ्ट एट्रियम में, लेफ्ट एट्रियम में कौन आया, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, कौन लेके आया, पल्मोनरी वेन, कहाँ से, लंग्स से, ठीक है, लंग्स से oxygenated blood through pulmonary vein आ गया लेफ्ट एट्रियम में, और लेफ्ट एट्रियम क्या करेगा, इस ऑक्सीजनेटेड ब्लड को मिट्रल वाल्व के थ्रू लेफ्ट वेंट्रिकल में भेज देगा, ठीक है, लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में भेज देगा।
ओके, अब लेफ्ट वेंट्रिकल में हमारा क्या आ चुका है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब ये इस ऑक्सीजनेटेड ब्लड को हमें बॉडी टिश्यूज तक भेजना है, ठीक है, बॉडी टिश्यू, टिश्यूज तक ऑक्सीजनेटेड ब्लड को भेजना है। तो हमारा जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो चला जाएगा एओर्टा में थ्रू दिस एओर्टिक वाल्व, और एओर्टा जो है उस ऑक्सीजनेटेड ब्लड को पूरे बॉडी टिश्यूज तक भेज देगा, ठीक। ऑक्सीजनेटेड ब्लड बॉडी टिश्यूज तक जाएगा और बॉडी टिश्यूज ऑक्सीजन को ले लेंगे, ठीक है, और जो बॉडी टिश्यूज ने जो सी ओ टू बनाई थी उसको फिर ब्लड में भेज देंगे, तो ब्लड वापस से डीऑक्सीजनेटेड हो जाएगा, तो वापस से वही चीज़ डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फिर जाएगा राइट एट्रियम में, तो ये चीज़ चलता रहेगा, ठीक है, ये चीज़ चलता रहेगा। तो आई होप आपको अब ये चीज़ समझ में आ गई होगी, ऑलराइट, कि ये जो वाल्व है इनकी क्या ज़रूरतें हैं। तो याद रखिएगा pulmonary valve and aortic valve को एक साथ हम सेमिल्यूनर वाल्व्स कहते हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा, ये जो वाल्व होता है ना, इनकी ज़रूरत क्यों है? ये वाल्व अलाउ करते हैं यूनिडायरेक्शनल ब्लड फ्लो, यानी कि prevent back, backward flow of blood. Heart valves का काम होता है कि ब्लड अगर राइट एट्रियम में आया है और राइट वेंट्रिकल से थ्रू दिस ट्राइकस्पिड वाल्व एक ही डायरेक्शन में जा सकता है, ऐसा नहीं कि इस वाल्व से ट्राइकस्पिड, अ, वाल्व से राइट वेंट्रिकल से ब्लड चला जाए राइट एट्रियम में, नहीं, ब्लैक बैक फ्लो नहीं होगा, prevent backward flow. Heart valves क्या करते हैं, यूनिडायरेक्शनल ब्लड फ्लो कराते हैं, ठीक है। इस ट्राइकस्पिड वाल्व के थ्रू ना राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल के थ्रू, अ, तरफ ब्लड जाएगा, उल्टा नहीं होगा, ठीक है, उल्टा नहीं होगा, बैकवर्ड फ्लो नहीं होगा। तो ये हार्ट वाल्व्स की ये खासियत होती है। The valves allow unidirectional blood flow, prevent any backward flow of blood, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। तो ये भी ये लेक्चर होता है समाप्त। आई होप आपको अच्छे समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में, अगले लेक्चर में हम एम्ब्रायोनिक हार्ट के बारे में पढ़ना शुरू करेंगे, एम्ब्रायोनिक हार्ट के बारे में। तो यहीं पे ये लेक्चर होता है समाप्त। मिलता हूँ मैं आपसे बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन के अगले लेक्चर में। तब तक के लिए bye, thank you, take care.